Hello, good morning second class. बेटा I am your maths teacher Shalini ma'am. बेटा today date is twenty two December two thousand twenty, day Tuesday. Okay बेटा, and your book page number is one hundred twenty nine. Okay बेटा, लास्ट वीडियो में बेटा आपको मैंने जो है Calender के बारे में बताया था, ठीक है। और हमारा जो चैप्टर है वो कौन सा चल रहा है, Time and Calender. तो Calender में आपको मैंने बता दिया था और उसकी डेफिनेशंस भी लिखवा दी थी। और आज जो है आपको मैं टाइम यानी कि टेलिंग द टाइम, टाइम के बारे में बता रही हूँ कि टाइम हम कैसे देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों के घर में घड़ी होगी, है ना, जो दीवार पे लगती है और हाथ में भी आप लोग पहनते हैं। जो दीवार पे होती है उसको हम वॉल क्लॉक कहते हैं और जो आप हाथ में पहनते हैं उसको रिस्ट वॉच कहते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए, clocks and watches tell us the time. Clock and watches जो होते हैं वो आपको क्या बताते हैं, टाइम बताते हैं। आप घड़ी क्यों पहनते हैं, टाइम देखने के लिए ना। और आपके घर में भी घड़ी होती है तो क्या करने के लिए देखते हो, लगाते हो, टाइम देखने के लिए। तो इसलिए क्लॉक एंड वॉचेस जो हैं आपको क्या बताते हैं, टाइम बताते हैं। द लॉन्गर हैंड, जो क्लॉक होती है बेटा उसमें दो हैंड होते हैं मेन, एक तो होता है लॉन्गर हैंड, ठीक है, और एक होता है शॉर्टर हैंड, ठीक है। जो लॉन्गर हैंड होता है, the longer hand of the clock is the minute hand. जो लॉन्गर हैंड होता है वो आपको मिनट बताता है। The shorter hand is the hour hand, और जो शॉर्टर हैंड होता है वो आपको आवर्स बताते हैं कि कितने घंटे हो गए, ठीक है बेटा। The hour hand is at four. अब देखिए इस जो घड़ी में है फोर, यानी कि जो आपका शॉर्टर हैंड है वो किस पर है, फोर पर है, और आपका जो लॉन्गर हैंड है वो ट्वेल्व पे है, ठीक है ना। तो यानी कि जो आपका पूरा कितना टाइम हो गया, तो आपका टाइम पूरा हो गया फोर ओ क्लॉक। कितना टाइम हो गया, four o'clock. The time is four o'clock, ठीक है। आप दोनों मेथड से लिख सकते हैं, इस मेथड से भी लिख सकते हैं और इस तरह से भी लिख सकते हैं। ओके बेटा। When the minute hand is at twelve the hour hand shows the hour of the day, यानी कि जो आपका जो लॉन्गर हैंड है ट्वेल्व पर आ जाता है और शॉर्टर हैंड जिस नंबर पे होता है तो यानी कि उस दिन में उतने बज जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अब देखिए यहाँ पर write the time, write the time. आपका लॉन्गर हैंड कहाँ पर है, ट्वेल्व पर है, और शॉर्टर हैंड आपका कहाँ पर है, नाइन पर है। तो यानी कि नाइन ओ क्लॉक टाइम हो चुका है। कितना टाइम हो चुका है, नाइन ओ क्लॉक। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, आप ऐसे भी लिख सकते हो, नाइन ओ, यहाँ पे ऊपर कोमा आता है, और सी एल ओ सी के, ठीक है। इस मेथड से भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। ओके बेटा, समझ में आ गया। ये टू ज़ीरो बनानी है आपको और यहाँ बीच में टू डॉट आती है हमेशा, ध्यान रखना। अब इसमें कितना टाइम हो गया, फाइव। शॉर्टर हैंड कहाँ पर है, फाइव पर है, और लॉन्गर हैंड कहाँ पर है, ट्वेल्व पे है। तो क्या हो गया यहाँ पर, फाइव ओ क्लॉक, ठीक है।
और उसके बाद इसमें शॉर्टर हैंड कहाँ पर है? इलेवन पे, और लॉन्गर हैंड ट्वेल्व पर है तो यहाँ पे हो गया इलेवन ओ क्लॉक। आप दोनों मेथड से लिखेंगे, बाकी अभी मैम सिंगल मेथड से ही लिख के आपको बता रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है शॉर्टर हैंड कहाँ पर है? सेवन पे, और लॉन्गर हैंड आपका ट्वेल्व पे, तो यहाँ पे लिखेंगे सेवन ओ क्लॉक, ठीक है। और यहाँ पे दोनों देखिए shorter hand and longer hand twelve पर हैं, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? ट्वेल्व ओ क्लॉक। उसके बाद शॉर्टर हैंड सिक्स पे और लॉन्गर हैंड ट्वेल्व पर, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया सिक्स ओ क्लॉक। जब लास्ट वीडियो में आपको मैंने बताया था कि वन आवर में कितने मिनट होते हैं, वन आवर में सिक्सटी मिनट होते हैं, बताया था ना कि one hour equal by sixty minute. देखो मैं एक बार आपको यहाँ पर और भी बता देती हूँ कि वन आवर में कितने मिनट होते हैं। वन आवर में सिक्सटी मिनट होते हैं और वन मिनट में कितने सेकंड होते हैं? सिक्सटी ही सेकंड होते हैं, ठीक है बेटा, समझ आ गया। और देखिए आपको मैं एक मेथड और बताती हूँ कि अब देखो यहाँ पर आपको सिक्सटी मिनट कैसे काउंट करना है, एक चीज़ और समझा देती हूँ। तो देखिए वन को हम जो है फाइव से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे फाइव का हम टेबल लिख लेते हैं। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव टेन जा फिफ्टी। फाइव को इलेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो फिफ्टी फाइव और फाइव को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा सिक्सटी। यानी कि जो वन आवर होता है उसमें कितने मिनट होते हैं? सिक्सटी मिनट होते हैं। एक नंबर से दूसरे नंबर तक आपको जाने के लिए, लॉन्गर हैंड को जाने के लिए कितने मिनट्स होते हैं? फाइव मिनट्स कंप्लीट करने पड़ते हैं। कितने कंप्लीट करने पड़ते हैं? फाइव मिनट। और वन लॉन्गर हैंड को जब आप एक पूरा सर्कल कंप्लीट करती है, एक पूरा राउंड कंप्लीट करती है, तो वो कितने मिनट में कंप्लीट करती है? सिक्सटी मिनट में। कितने में? सिक्सटी मिनट में कंप्लीट करती है। ठीक है बेटा, ये तो मैंने आपको जो घड़ी है आपकी, जो वॉच है, क्लॉक है, जो भी है, उसमें सिक्सटी मिनट काउंट करना सिखाया है। ठीक है बेटा। और यहाँ पर लिख रहा है draw the hands to show the time. अब आपको देखिए यहाँ पे थ्री ओ क्लॉक दे रखा है, थ्री ओ क्लॉक दे रखा है ना, तो आपको शॉर्टर हैंड किसमें करते हैं? देखिए उसमें बताया था ना, the hour hand is at four, यानी कि जो आपका घंटे वाली सुई है वो किस पे है? फोर पर है। तो ऐसे ही आपको घंटे वाली सुई को कहाँ पर करना है? थ्री पे करना है। किस पे? शॉर्टर हैंड को आपने शॉर्ट भी बनाना है और लॉन्गर हैंड को आपने बड़ा बनाना है, ऐसे। ठीक है, ऐसे इसको ड्रॉ करना है। ओके, नेक्स्ट है एट ओ क्लॉक। तो यानी कि एट ओ क्लॉक पे आप क्या करना है, आपको शॉर्टर हैंड लेके जाना है एट ओ क्लॉक पे, और लॉन्गर हैंड पे आपको लॉन्गर हैंड आपको कहाँ पे लेके जाना है? ट्वेल्व पर। ये ऐसे ड्रॉ करना है। ओके, नेक्स्ट है आपका टेन ओ क्लॉक, तो शॉर्टर हैंड कहाँ जाएगा आपका? टेन पे, और लॉन्गर हैंड आपका कहाँ पे जाएगा? वो सॉरी बेटा, ये इसको सीधा सीधा ट्वेल्व पे। ओके बेटा, ये इस मेथड से आपको ड्रॉ करने हैं। ठीक है बेटा, अब मैं आपको फिर बता रही हूँ कि आपको ये दोनों मेथड से लिखने हैं, नाइन ओ क्लॉक, और फिर मैं बता देती हूँ यहाँ पे दोबारा लिख लेना, ऐसे भी लिखोगे और ऐसे भी लिखोगे। ठीक है, फाइव क्लॉक, फाइव ओ क्लॉक भी लिखोगे, ये नीचे लिख लो, चलो कोई बात नहीं। ओके, फाइव ओ क्लॉक, यहाँ पे इलेवन ओ क्लॉक, ठीक है, और नेक्स्ट है सेवन ओ क्लॉक, यहाँ पे ट्वेल्व ओ क्लॉक, ओके, और यहाँ पे सिक्स ओ क्लॉक। और ठीक है बेटा, ये आपको पूरा पेज फिल करना है अपनी बुक में अच्छे से। ठीक है बेटा, thank you बेटा।